Hello everyone and a very warm welcome to my YouTube channel SEEKHSHA। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें सबसे पहले तो। एंड nabard grade A की जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनको मैं ये बता दूं कि अब एक एक पल एक एक दिन आपका बहुत कीमती है, तो उसको सोच समझ करके यूटिलाइज़ करें, बिल्कुल भी समय ख़राब ना करें। और सिर्फ प्रीलिम्स तक नहीं, मेंस तक जो है अब आपको बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन्ड रहना है अपनी टाइम मैनेजमेंट को लेकर के। दोस्तों कल हमने इसका एक फर्स्ट लेक्चर देखा था ऑलरेडी, जो डल चुका है lecture related to latest current agriculture data, ठीक है। और जो हम इसके अंदर मेनली सोर्स फॉलो कर रहे हैं that is your agriculture at a glance, जो भारत सरकार की रिपोर्ट आती है, जो लेटेस्ट डाटा हमें प्रोवाइड करती है, वो डिस्कस हम कर रहे हैं। तो उसको शुरू करने से पहले मैं आपको फिर बता दूं कि हमारा 2000 प्लस MCQ courses, MCQ course है, डिटेल्ड सॉल्यूशंस के साथ आपको उसमें MCQ questions provide किए जाते हैं। नॉन वीडियो है ताकि आप फटाफट से क्वेश्चंस करो और सोल्यूशन पढ़ करके आगे बढ़ो, ठीक है। अल्टीमेटली agriculture और रूरल डेवलपमेंट एक ऐसा एरिया है जहाँ पर सबसे ज़्यादा बच्चे प्रॉब्लम फेस करते हैं नाबार्ड में, स्पेशली जो बच्चे नॉन एग्रीकल्चरल बैकग्राउंड के बच्चे होते हैं उनको हेल्प करने के लिए ये कोर्स डिज़ाइन किया गया है। ibpsafo जो बच्चे प्लान कर रहे हैं वो भी ये कोर्स को परचेज कर सकते हैं, बहुत ही किफ़ायती दाम इसके रखे गए हैं। अभी इसका जो प्राइस है ओनली 599 रुपीज़ है, इसके ऊपर भी अभी 30% ऑफ चल रहा है अगर आप कोड यूज़ करते हो EARLY30। एंड अगर किसी की पेइंग कैपेबिलिटी नहीं है, किसी की पेइंग कैपेसिटी नहीं है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, अगर कोई पे नहीं कर सकता, फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, तो उसको मुझे Whatsapp करना है nine zero four one two double four six eight nine के ऊपर, उसका सोल्यूशन भी उसको निकाल करके दिया जाएगा, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, कोर्स देख सकते हो, एक Free Sample Test भी है डिस्क्रिप्शन में, वो भी देख लेना। चलिए तो करंट agriculture डेटा के ऊपर आ जाएं और इसके अंदर हमने बेटा बेसिकली आज लेक्चर 2 है, लेक्चर 1 हम ऑलरेडी कर चुके हैं, इसका पीडीएफ टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगा, पहले लेक्चर का पीडीएफ ऑलरेडी टेलीग्राम पे डाल चुका हूँ। ओके, सो की इंडिकेटर्स बेटा हमने बेसिकली यहाँ पर डिस्कस करने हैं and let us quickly start. ये हर एक इंडिकेटर बहुत इंपॉर्टेंट है, हर इंडिकेटर में से डायरेक्टली क्वेश्चन आपसे पेपर के अंदर पूछे जाते हैं। ओके, तो सबसे पहले तो ज्योग्राफिकल एरिया, यहाँ पर टोटल कंट्री के ज्योग्राफिकल लैंड एरिया की बात हो रही है, लैंड इंडिकेटर्स हम देख रहे हैं। तो टोटल जो ज्योग्राफिकल एरिया, और ये जो आपको अब लगेगा कि सर ये तो 2018-19 का डेटा है, बेटा भारत सरकार इसी डेटा को यूज कर रही है अभी भी, ठीक है, यही डाटा चल रहा है अभी। जो आपका ये सारा डाटा है ना, ये 2018-19 के हिसाब से ही क्वेश्चन में भी पूछेगा, तो आप बिल्कुल भी उसकी चिंता ना करें, ये बिल्कुल लेटेस्ट डाटा है। ज्योग्राफिकल एरिया कितना बेटा, 328.73 मिलियन हेक्टेयर, ये याद रखना है एज इट इज। पेपर के अंदर वो कंफ्यूज भी कर सकता है, बहुत नियर ऑप्शंस भी आपको दे सकता है। फॉर एग्जांपल 328.73 दे दे, 322.73, 332.73, 330.73, इतने क्लोज ऑप्शंस भी वो आपको दे सकता है, तो आपको कंप्लीटली इसको याद रखना है। ज्योग्राफिकल एरिया जो टोटल जमीन है हिंदुस्तान की, जो टोटल लैंड है हिंदुस्तान का।
नेक्स्ट इंडिकेटर आ जाता है reported area for land utilization statistics. Reported area for land utilization statistics. सबसे पहले तो ये रिपोर्टेड एरिया या रिपोर्टिंग एरिया क्या होता है? सो रिपोर्टेड एरिया या रिपोर्टिंग एरिया का क्या मतलब होता है? जहां पर हमारे पास लैंड यूज क्लासिफिकेशन का डेटा अवेलेबल है, जैसे जो वेरियस विलेजेस वगैरह से हमें लैंड रिकॉर्ड्स मिलते हैं ना, जो डेटा मिलता है उसके बेसिस पे हम जो, अ, कंस्ट्रक्ट करते हैं लैंड, उसको हम बोलते हैं रिपोर्टिंग एरिया, जो बेसिकली रिकॉर्डेड है एरिया जिसके लिए डेटा अवेलेबल है। तो जो रिपोर्टिंग एरिया है वो कितना है, 307.79, यानी कि ये रिकॉर्डेड है, इसके लिए हमारे पास डाटा अवेलेबल है। बाकी का जो बचा अराउंड 20 मिलियन हेक्टेयर, उसका हमारे पास कोई रिकॉर्डेड एरिया नहीं है। ओके, सो 307.79 मिलियन हेक्टेयर क्या है हमारा रिपोर्टेड एरिया है। थर्ड नंबर पे आ जाता है आपका area under forest. Area under forest वाला पॉइंट आप यहां से मत करना, ठीक है। आप एरिया अंडर फॉरेस्ट यहां से याद कर लो, एरिया अंडर फॉरेस्ट तो आप यहां से याद कर लो, एक सेकेंड रुको। एरिया अंडर फॉरेस्ट आप यहां से याद कर लो, 72.01 मिलियन हेक्टेयर है। Percentage of area under forest to reported area, ये आप इसका याद ना करो, ठीक है, ये आप याद करोगे India state of the forest report 2021 जो लेटेस्ट रिपोर्ट है उसका डेटा आपने याद करना है कि कितना परसेंटेज ऑफ एरिया है जो फॉरेस्ट, अ, कवर करता है, वो भी मैं डिस्कस करूंगा, do not worry about that, ठीक है। हाल फिलहाल आप 23.40 थोड़ा सा दिमाग के अंदर रख सकते हैं। ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया, इंडिया का ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया कितना है? सबसे पहले तो ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया होता क्या है इसको समझो। ये देखो जी, ग्रोस, ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया होता है। सबसे पहले मैं आपको टेक्स्ट दिखाने से पहले एक सिंपल एग्जांपल से समझाता हूं। फॉर एग्जांपल ये एक जमीन का टुकड़ा है, ठीक है, ये एक जमीन का टुकड़ा है। अब इस जमीन पे मैंने क्या किया, इस ये मेरा लैंड है, ठीक है, this land belongs to me, एक हेक्टेयर जगह है ये, ठीक है, और ये मेरी है। यहां पर मैंने खरीफ सीजन में राइस ग्रो किया, ठीक है, खरीफ सीजन में मैंने राइस ग्रो किया। उसके बाद मेरा राइस तैयार हो गया, कट, कट गया। अक्टूबर मंथ में रबी तक आते आते मैंने इसी लैंड में अपनी, अ, चावल की फसल को काट दिया और फिर मैंने इसमें वीट ग्रो कर दिया, ठीक है। अब इसी लैंड के अंदर मैंने जब रबी सीजन चला गया, जब समर सीजन आया, जब जायद सीजन आया, उस टाइम पर मैंने इसके अंदर कोई वेजिटेबल क्रॉप लगा दिया, ठीक है। तो बेसिकली मैंने एक साल के अंदर अंदर, एक एग्रीकल्चरल ईयर के अंदर अंदर मैंने तीन फसल लगाई है सेम लैंड के ऊपर।
तो जब मुझे ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया काउंट करना होगा कि ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया कि कितने एरिया में क्रॉपिंग हुई, तो वैसे तो एक ही हेक्टेयर में एक ही हेक्टेयर जगह में तीन बार फसल लगाई है ना, अलग अलग जमीनों पे तो नहीं लगाई, एक ही जमीन पे तीन बार साल में फसल लगा दी। तो ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया जब हम कैलकुलेट करेंगे ना, एक हेक्टेयर में मैंने खारीफ लगाया, चावल लगाया, एक में मैंने राबी लगाया, एक में मैंने जायद लगाया, तो टोटल हो गया तीन हेक्टेयर। ये मेरा ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया है। यानी कि सिंपल भाषा में अगर सेम लैंड को मैं मल्टीपल टाइम्स यूज कर रहा हूं डिफरेंट क्रॉप्स के लिए एक साल के अंदर अंदर, तो जितनी बार मैं उसको यूज कर रहा हूं वो उतनी बार काउंट हो जाएगा ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया के अंदर। ठीक है, तो ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया की फुल डेफिनेशन क्या हो गई? Total area sown once and or more than once in a particular year, that is the area is counted as many times as there are sowings in a year. जितनी बार भी मैं साल में फसल लगाऊंगा उतनी बार इसकी काउंटिंग होगी। अब यहां पर एग्जांपल में मैंने तीन बार लगाई है तो इसकी काउंटिंग तीन बार होगी। ठीक है, और ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया को हम टोटल क्रॉप्ड एरिया या टोटल एरिया सोन भी कहते हैं। ठीक है, ये हो गया आपका ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया। अब ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया का डाटा देखने से पहले एक इसी से रिलेटेड टर्म समझ लो, नेट एरिया सोन। ये उल्टी चीज है। अब यहाँ पर, अब यहाँ पर क्या होगा, अब फॉर एग्जांपल ये मेरा एक लैंड है, अगेन मैंने खरीफ के अंदर राइस ग्रो किया, ठीक है, उसके बाद मैंने राबी के अंदर वीट ग्रो किया, ओके, उसके बाद जी मैं जायद सीजन में आ गया, जायद के अंदर मैंने कोई वेजिटेबल ग्रो किया, ये एक हेक्टेयर लग जगह है। तो जब मैं अपना नेट एरिया सोन कैलकुलेट करूंगा तब मैं ये नहीं देखूंगा कि एक हेक्टेयर में मैंने चावल लगाया, एक हेक्टेयर में मैंने राबी लगाया, एक हेक्टेयर में मैंने जायद लगाया, ये तो मेरा ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया था। नेट एरिया सोन की कितनी जमीन है, ठीक है, कितनी बार उसमें साल में फसल लगाई है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो अगर मुझसे पूछेगा नेट एरिया सोन कोई कितना है तो मैं कह दूंगा कि वो एक हेक्टेयर है, क्योंकि इसी एक हेक्टेयर में मैंने तीन बार फसल लगाई है। तो ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया और नेट सोन एरिया में समझ आ गया। ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया में सेम लैंड में हमने जितनी बार भी साल में फसल लगाई है हम काउंट करेंगे। नेट एरिया सोन में हम सिर्फ और सिर्फ लैंड का साइज एक बार लेंगे, चाहे साल में उसमें एक बार फसल लगी है, चाहे उसमें साल में दो बार लगी है, चाहे तीन बार लगी है, चाहे दस बार लगी है, सीधी सी बात ही होगी। सो नेट एरिया सोन क्या रिप्रेजेंट करता है? Total area sown with crops and orchards, area sown more than once in the same year is counted only once. ठीक है, तो ये डिफरेंस है बेसिकली ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया और नेट एरिया सोन में। अब आ जाओ डाटा के ऊपर, तो ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया आपका कितना है? 197.32 मिलियन हेक्टेयर आपका ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया है। ये बेटा याद रखना है सारे का सारा डाटा, इसके ऊपर से डायरेक्ट क्वेश्चंस पेपर में पहले भी पूछे गए हैं, आगे भी पूछे जा सकते हैं। Okay, so do not take it lightly, this is very important. Gross cropped area के बाद नेक्स्ट आ जाता है आपका percentage of gross cropped area to reported area. ये जो ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया है इसका परसेंटेज इस रिपोर्टेड एरिया के मुकाबले कितना है? It is 64.11%। Again very important point जो आपको याद रखना है।
नेट एरिया सोन, जो अभी हमने नेट एरिया सोन समझा, वो कितना है? 139.35 million hectare. So all of these have to be you know remembered. इसमें से डायरेक्ट पेपर के अंदर क्वेश्चन जो है वो पूछे जाएंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। चलो आगे आ जाओ। नेक्स्ट है जी percentage of net area sown to reported area. Again हमने नेट एरिया सोन का रिपोर्टेड एरिया से परसेंटेज निकाल लिया 45.27%। अब देखो परसेंट ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया ज्यादा है, नेट एरिया सोन जो है वो कम है। Percentage of gross area to reported area भी ज्यादा होगा डेफिनेटली, और percentage of net area sown to reported area उसके मुकाबले कम है। कई बार वो इस टाइप की स्टेटमेंट्स में भी आपको कंफ्यूज कर सकता है, तो उसके लिए भी आपको तैयार रहना है। Area sown more than once, area sown more than once कितना है? 57.97 million hectare. Area sown more than once क्या हो गया? जहां पर साल में एक से ज्यादा बार फसल लगी है। तो वो अपने को कैसे पता चलेगा, अपन कैसे कैलकुलेट करेंगे कि area sown more than once क्या है? उसका सीधा सा फॉर्मूला है, जो आपका ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया है उसमें से आप नेट एरिया सोन को माइनस कर दोगे, ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया में से नेट एरिया सोन को माइनस कर दोगे तो आपके पास वो एरिया आ जाएगा जिसपे फसल एक से ज्यादा बार ग्रो की गई है, ठीक है। सिंपल सा फॉर्मूला है इसका। Alright, cropping intensity next very important, NABARD का पेपर उठा करके देख लो, प्रीवियस ईयर में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि क्रॉपिंग इंटेंसिटी कितनी होती है। तो क्रॉपिंग इंटेंसिटी इंडिया के अंदर है 141.60%। क्रॉपिंग इंटेंसिटी कैसे कैलकुलेट होती है बेटा? क्रॉपिंग इंटेंसिटी के अंदर जो ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया है और जो नेट एरिया सोन है इसका रेशियो हम लेते हैं, ठीक है। नेट एरिया सोन और टोटल क्रॉप्ड एरिया का रेशियो यानी कि ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया का रेशियो लेकर के आपकी क्रॉपिंग इंटेंसिटी निकलती है। वो फॉर्मूला भी पूछ सकता है डायरेक्टली कि क्रॉपिंग इंटेंसिटी कैसे निकाली जाती है या area sown more than once कैसे निकाला जाता है, तो ये भी याद रखना है। Area sown more than once कैसे निकाला जाता है? ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया में से नेट सोन एरिया को माइनस कर दोगे। क्रॉपिंग इंटेंसिटी कैसे निकाला जाता है? नेट सोन एरिया और आपका जो ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया है उसका परसेंटेज आप कैलकुलेट कर लोगे। उसके बाद जी net irrigated area, net irrigated area तो इजी एक टर्म है, इसमें कोई ज्यादा टेंशन वाली बात नहीं है। नेट इरिगेटेड एरिया क्या हो गया? ये वो एरिया है जहां पर इरिगेशन हो रही है किसी भी एक सोर्स से वंस इन अ ईयर, ठीक है। किसी साल में एक बार किसी भी क्रॉप के लिए, जरूरी नहीं है कि साल में आप तीन क्रॉप्स लगा रहे हो तो आपको तीनों क्रॉप्स के टाइम पर इरिगेशन अवेलेबल है। अगर आपको साल में किसी भी टाइम पर क्रॉप के टाइम पर आपको इरिगेशन अवेलेबल है तो आप नेट इरिगेटेड एरिया के अंदर आप काउंट हो जाओगे। तो नेट इरिगेटेड एरिया बेटा कितना है? 71.55 मिलियन हेक्टेयर है। और 71.55 मिलियन हेक्टेयर में से दो जो मेजर सोर्स हैं वो है कैनाल और ट्यूबवेल।
ट्यूबवेल अगर आप देखोगे तो ट्यूबवेल जो है सबसे मेजर सोर्स है, अराउंड 33.81% जो टोटल नेट इरिगेटेड एरिया है उसका 33.81% जो इरिगेशन है वो ट्यूबवेल से हो रहा है, अराउंड 34.71 मिलियन हेक्टेयर। और 16% जो है वो कैनाल्स से इरिगेशन हो रहा है, विच इज अराउंड 16.43 मिलियन हेक्टेयर। इसके केस में परसेंटेजेस याद कर लेना बेटा। ये जितने भी स्टैट्स हैं ना, इसके ऊपर सबके ऊपर मैंने mcq बना करके डाले हुए हैं, जो वो mcq 2000 प्लस mcq कोर्स है, ठीक है। तो आप वहां से आपको आइडिया भी लग जाएगा कि mcq किस तरीके से आएंगे। Gross irrigated area, again net irrigated area और ग्रॉस इरिगेटेड एरिया में डिफरेंस आ जाएगा। ग्रॉस इरिगेटेड एरिया में ये है, आप फॉर एग्जांपल अगर दो बार आपको इरिगेशन का पानी अवेलेबल हुआ है तो वो दोनों बार काउंट होगा, ठीक है, वो दोनों बार काउंट होगा। अगर सेम लैंड पे दो बार इरिगेशन का अवेलेबल हुआ है दो अलग-अलग क्रॉप्स के लिए, तो वो दोनों बार काउंट होगा। जैसे नेट लैंड एरिया और ग्रॉस लैंड एरिया में था, वैसे ही नेट इरिगेटेड एरिया और ग्रॉस इरिगेटेड एरिया में भी है। इंटेंसिटी ऑफ इरिगेशन के ऊपर अपने पास यहाँ पर डेटा अवेलेबल नहीं है। चलिए ओके, नेक्स्ट है जी total num-, total number of cultivators as per census 2011। 2011, अभी अपने पास देखो 2021 का सेंसस तो अवेलेबल है नहीं, तो 2011 के सेंसस पे ही क्वेश्चन आएंगे। 2011 के सेंसस के हिसाब से अपने पास कितने टोटल नंबर ऑफ कल्टीवेटर्स हैं, 118.8 मिलियन, और एग्रीकल्चरल लेबरर्स कितने हैं, 144.3। अब ये कल्टीवेटर और एग्रीकल्चरल लेबरर के बीच में डिफरेंस क्या होता है ये भी अपने को पता होना चाहिए। तो सबसे पहले कल्टीवेटर, किसको हम कल्टीवेटर कंसीडर करते हैं? अगर कोई बंदा एंगेज्ड है इधर एज अ एम्प्लॉयर, ठीक है, वो एम्प्लॉयर है, सिंगल वर्कर है, फैमिली वर्कर है, और वो लैंड कल्टीवेशन कर रहा है, या तो वो लैंड उसका खुद का है, ठीक है, या फिर उसको सरकार से मिला है, या उसने किसी प्राइवेट पर्सन से किराए पे लिया है, या किसी इंस्टीट्यूट से किराए पे लिया है। वो बेसिकली इस लैंड के लिए किराया दे रहा है, चाहे वो सरकार को दे रहा है, चाहे वो किसी प्राइवेट पर्सन को दे रहा है, चाहे वो किसी इंस्टीट्यूशन को दे रहा है, ठीक है। अब ये किराया जो है वो पैसों में भी हो सकता है, या फिर ये भी हो सकता है कि भाई अगर 100 किलो फसल ग्रो करी तो एज अ रेंट मैं 50 किलो जो है वो ओनर को दे दूंगा, इस तरीके से भी रेंट हो सकता है, जिसको हम बोलते हैं शेयरिंग ऑफ क्रॉप। तो कल्टीवेटर यहाँ पर कौन हो गया, वो एज अ एम्प्लॉयर खुद काम कर रहा है या अकेला काम कर रहा है, किसी को एम्प्लॉय नहीं कर रहा, या अपनी फैमिली के साथ काम कर रहा है लैंड के ऊपर, और वो लैंड या तो उसका है या उसने रेंट पे लिया है, तो हम उसके लिए क्या टर्म यूज करते हैं, कल्टीवेटर, ठीक है, कल्टीवेटर। एग्रीकल्चरल लेबरर कौन हो गया, जो बंदा किसी दूसरे के लैंड पे काम कर रहा है और उसके लिए उसको तनख्वाह मिल रही है, उसके लिए उसको वेजेस मिल रही हैं। अब वो वेज पैसे में भी हो सकती है या फिर क्रॉप का शेयर भी हो सकता है, वो हो गया एग्रीकल्चरल लेबरर, ठीक है। तो ये दोनों के बीच में डिफरेंस है, ओके। तो कल्टीवेटर कितने हैं, 118.8 मिलियन, और लेबरर्स कितने हैं, 144.3 मिलियन।
देखो ये ज्यादा है, ये भी याद रखनी है, ये छोटी-छोटी चीजें भी याद रखनी है कि कौन ज्यादा है कौन कम है, क्योंकि वो स्टेटमेंट डाल करके पूछ सकता है स्पेसिफिकली तुम्हारे मेंस के एग्जाम में। ओके, नाउ टोटल वर्कफोर्स में एग्रीकल्चरल वर्कर्स का क्या वर्कफोर्स है, यानी कि अगर पूरे हिंदुस्तान में अलग-अलग एरियाज में 100 लोग काम कर रहे हैं तो उसमें agriculture में कितने लोग काम कर रहे हैं, इसमें कल्टीवेटर और agriculture लेबरर दोनों आ गए तो 54.6%। अगेन सेंसस 2011 के हिसाब से 54 पॉइंट टोटल वर्कर्स का 54.6% जो है वो एग्रीकल्चरल वर्कर्स हैं। ये बहुत बहुत हाईली इंपॉर्टेंट डाटा है बेटा सारे का सारा, इसमें से क्वेश्चंस बहुत सारे पूछे जा सकते हैं, तो इनको बहुत अच्छे से आपने कवर अप कर लेना है। चलिए okay, so this was the last for this video. इसी तरीके से कंटिन्यू करते जाएंगे, इस पूरी रिपोर्ट को कवर करेंगे, ठीक है। बहुत, अ, इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, बहुत सारे क्वेश्चंस इसके अंदर से बन करके आते हैं, लेकिन खुद से मत पढ़ने बैठना आप, 450 पेज की रिपोर्ट देखने का कोई फायदा नहीं है। कोई भी क्वेरी हो Whatsapp कर सकते हो, टेलीग्राम का भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहां पर अपनी क्वेरी शेयर कर सकते हो, मेल कर सकते हो। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। And please guys do subscribe the channel, और हो सके तो दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में दोस्तों, till then take care and bye.